दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी ही रोचक जानकारी, एक ऐसे देश के बारे में जहां पर महिलाएं पैंट नहीं पहन सकती। तो आइए जानते हैं इस देश से जुड़ी ये अजीबो-गरीब बातें। दोस्तों, आपका स्वागत है rahasya Max यूट्यूब चैनल में। अद्भुत, रहस्यमयी और रोमांचित कर देने वाले कहानियां और किस्से, कुछ अनसुलझे रहस्य जो आपको कहीं और देखने को नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए rahasya Max यूट्यूब चैनल को। हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। दोस्तों, उत्तर कोरिया में ऐसे अजीबो-गरीब कानून हैं जो दुनिया में कहीं भी नहीं है। उत्तर कोरिया अपनी शासन पद्धति की वजह से हमेशा से विवादों में रहा है। कभी वहां के तानाशाही वाले लोकतंत्र को लेकर तो कभी विवादित सैटेलाइट परीक्षण को लेकर। एक विवाद से उठी आग ठंडी नहीं होती कि दूसरी सुलगने लगती है। इस देश में ना तो आप अपनी मर्जी से बाल कटा सकते हैं और ना ही इंटरनेट चला सकते हैं। सबसे अजीब बात है कि जहां आज पूरी दुनिया 2017 में जी रही है, वहीं उत्तर कोरिया में अभी 104 चल रहा है। आइए जानते हैं नॉर्थ कोरिया के बारे में कुछ रोचक बातें। नॉर्थ कोरिया का सबसे बड़ा नेता और सनकी शासक किम जोंग उन है। किम ने अपने चाचा को नंगा करके 120 भूखे कुत्तों के पिंजरे में फिंकवा दिया था। उत्तरी कोरिया के बच्चे इतिहास के नाम पर सिर्फ अपने देश के बारे में ही पढ़ते हैं और किम जोंग एक, किम जोंग टू की बहादुर गाथाएं ही उन्हें पढ़ने को दी जाती हैं। नॉर्थ कोरिया के अंदर अगर आप बाइबल पढ़ते हैं या फिर पॉर्न फिल्म देखते पकड़े गए तो तुरंत आपको मौत की सजा सुना दी जाएगी। यहाँ लगभग निन्यानवे फीसदी लोग शिक्षित हैं। इसे शायद पूरे उत्तर कोरिया की सबसे अच्छी बात कह सकते हैं। उत्तर कोरिया में लोगों को हफ्ते में सिर्फ छह दिन ही काम नहीं करना पड़ता, बल्कि उन्हें एक दिन का वॉलंटियर वर्क भी करना होता है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि उत्तर कोरिया में अभी 2017 चल रहा है तो हम आपको बता दें कि वहां अभी 104वां साल चल रहा है। नॉर्थ कोरिया में खुद की मर्जी से बाल नहीं कटवा सकते। यहाँ महिलाओं के लिए 28 और आदमियों के लिए 10 तरह के हेयर स्टाइल हैं। नॉर्थ कोरिया एकमात्र नेक्रोक्रेसी वाला देश है, जिसका मतलब है कि ये आज भी मरे हुए शासक के अधीन काम करता है। उत्तर कोरिया में 8 जुलाई और 17 दिसंबर को खुशियां नहीं मना सकते। इस देश में किसी भी तरह की इंटरनेट सेवा नहीं है। सिर्फ वीआईपी लोगों को ही इंटरनेट सर्फ करने का विशेषाधिकार प्राप्त है। देश का अपना ऑपरेशनल सिस्टम है जिसका नाम रेड स्टार है। अगर कोई नॉर्थ कोरिया में अपराध करता है तो उसकी सजा अगली तीन पीढ़ियों तक मिलती रहती है। उत्तर कोरिया के लोग अपनी मर्जी से अपने घर को रंग भी नहीं कर सकते। उन्हें सरकार के आदेश के अनुसार इमारत पर ग्रे कलर ही पेंट करना होता है और उन पर नेताओं की तस्वीरें लगाने का भी एक नियम है। उत्तर कोरिया में सिर्फ 605 आदमी इंटरनेट चलाते हैं। नॉर्थ कोरिया के हर घर में सरकार द्वारा नियंत्रित रेडियो लगा हुआ है। नागरिकों को इसे बंद करने की अनुमति नहीं है। उत्तर कोरिया में सिर्फ तीन टेलीविजन चैनल हैं। यहाँ के लोग मानवीय मल को खाद के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। नॉर्थ कोरिया के पास दुनिया की सबसे बड़ी सेना है, अमेरिका से पाँच गुना बड़ी। नॉर्थ कोरिया में गांजा प्रयोग करने की कानूनी अनुमति है। यहाँ की सरकार ने जोंग डोंग नामक एक मॉडल सिटी बनाई है ताकि दक्षिण कोरियाई लोगों को नॉर्थ कोरिया आने के लिए आकर्षित किया जा सके। अगर गरीबी की बात करें, नॉर्थ कोरिया की लगभग पूरी आबादी बेहद गरीबी में जी रही है। पिछले 60 सालों में उत्तर कोरिया से तेईस हजार लोग दक्षिण कोरिया चले गए। इन लोगों पर देशद्रोह का आरोप भी लगाया गया। वहीं मात्र दो ही दक्षिण कोरिया से उत्तर कोरिया आए हैं। नॉर्थ कोरिया में कोई जीन्स नहीं पहन सकता। नॉर्थ कोरिया में भिखारियों की फोटो नहीं खींच सकते। लगभग ढाई लाख नॉर्थ कोरियंस को जेल में डाला गया है। इन कैंप्स को इलेक्ट्रिक फेंसिंग कर घेर दिया गया है। अगर आप नॉर्थ कोरिया घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको बता दें, मोबाइल घर पर रख कर जाएं, क्योंकि वहां जाने पर आपके मोबाइल को एयरपोर्ट पर ही जब्त कर लेने का नियम है। और जब आप यात्रा पूरी कर कोरिया से वापस जा रहे होंगे तो आपको आपका मोबाइल वापस कर दिया जाएगा। उत्तर कोरिया में हर पाँच साल में इलेक्शन होता है, लेकिन लोगों के पास चुनने को एक ही विकल्प होता है। यहाँ टूरिस्ट स्थानीय लोगों के साथ बातचीत भी नहीं कर सकते। वो लगातार गाइड के सुपरविजन में रहते हैं। अकेले उन्हें कहीं जाने या फिर एरिया को एक्सप्लोर करने की इजाजत नहीं होती है। नॉर्थ कोरियन पूरी तरह से दुनिया से कटे हुए हैं। न्यूज़पेपर्स, मैगजीन और न्यूज़ चैनल्स बाहर दुनिया की किसी भी चीज को कवर नहीं करते। वो सिर्फ नॉर्थ कोरिया को ही महिमा मंडित करने का काम करते हैं। नागरिक सच के झूठ में जी रहे हैं। पहले माना जाता था कि उत्तर कोरिया एक कम्युनिस्ट देश है, पर इस भ्रम को भी उत्तर कोरिया ने दूर कर दिया। उत्तर कोरिया जूसे विचारधारा को मानता है। तो दोस्तों, ये थी उत्तर कोरिया के बारे में अजब गजब रोचक बातें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हमें जरूर बताएं। दोस्तों, आपके विचार, आपके राय और सुझाव हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। देखते रहिए rahasya max यूट्यूब चैनल।